ये क्या है?
के
कैट खाना कैसे खाएगी?
डॉट। कौन ने बना?
रहा है आपको? हाँ, कलर करो। हेलो एवरीवन, आपका virtual autism child YouTube channel में स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी कि अगर आपका बच्चा अभी तीन साल का हो गया है और अभी कुछ भी नहीं लिखता है, उसको पढ़ना तो सब कुछ आता है, अल्फ़ाबेट, नंबर आइडेंटिफाई भी कर लेता है, पढ़ भी लेता है, पर उसको लिखने में प्रॉब्लम आती है, तो आप किस तरीके से आप अपने बच्चे को लिखना सिखा सकते हैं। क्योंकि मेरी लड़की भी पहले बिल्कुल भी नहीं लिखती थी, स्कूल जाती थी तो भी नहीं लिखती थी, ट्यूशन भी मैंने भेजा वहाँ भी नहीं लिखती थी, टीचर बोलती थी ये बैठी रहती है, लिखती नहीं है। तो फिर बाद में मैंने सोचा कि कैसे इसको लिखना सिखाया जाए। शुरू में मैं मेरी लड़की को फोर लाइन की बुक्स में, जो फोर लाइन की नोटबुक आती है उसमें मैं लिखवाती थी, उसमें लिखवाने का ट्राई करती थी, और जो स्क्वायर बॉक्स वाली नंबर के लिए जो नोटबुक आती है उसमें मैं ट्राई करती थी, तो वो उसमें लिखती ही नहीं थी। मैं उसको बहुत कोशिश करती थी पर वो लिखती नहीं थी। उससे वो पकड़ तो लेती थी पेंसिल को, पर वो कैसे मूव करना है, नंबर कैसे बनाना है, लेटर कैसे बनाना है, उसको आता ही नहीं था। और वो फोर लाइन की बुक में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं लेती थी। उसके स्कूल की वर्क बुक थी, उसमें वो थोड़ा-थोड़ा इंटरेस्ट लेती थी। फिर मुझे लगा कि इसको कुछ अलग तरीके से सिखाना होगा। फिर मुझे लगा कि ये कुछ कलरफुल बुक से, कुछ अलग तरीके की बुक से ये लिखना सीखेगी, ऐसे डायरेक्ट फोर लाइन बुक से नहीं सीखेगी। फिर मैंने नेट पे मैंने सर्च किया ऑनलाइन, मैंने अमेज़ोन पे देखा ओसवाल कंपनी की बुक, तो वहाँ पे मैंने बुक में देखा कि उन बुक में स्टेप बाय स्टेप दिखाया गया है कि किस तरीके से हम शुरुआत कर सकते हैं बच्चे को लिखवाने के लिए। जैसे सबसे पहले बच्चा क्या करता है, ट्रेसिंग करता है, तो मैंने देखा ट्रेसिंग की भी बुक उस पर मुझे मिल गई थी। और फिर बाद में किस तरीके से बच्चा लेटर बनाएगा, नंबर किस तरीके से बनाएगा और कहाँ से डॉट को शुरू करना है, मतलब पेंसिल को सबसे पहले कहाँ रखना है, तब कौन सा लेटर बनेगा, किस तरीके से लेटर को घुमाना है या नंबर को बनाना है, वहाँ पे पूरा मैंने देखा। फिर मुझे लगा कि ये बुक्स मंगाना चाहिए, फिर मैंने उसके लिए मंगाई, फिर वो लिखने लगी। फिर मैंने उसके लिए इस टाइप की बुक मंगवाई। मैंने ये ओसवाल कंपनी की बुक अमेज़ोन से मंगवाई थी ऑनलाइन, तो आप भी मंगवा सकते हैं, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। और आगे मैं आपको डिटेल में बताती हूँ कि किस तरह की ये बुक्स हैं। ये सभी चारों बुक pre Writting सिखाने के लिए हैं बच्चों को। अगर आपका बच्चा बिल्कुल भी नहीं लिखता है तो लाइन और पैटर्न ट्रेसिंग के लिए ये बुक आप देख सकते हैं। और फिर अपर केस राइटिंग के लिए, वोकेबलरी के लिए तीन से पाँच साल के बच्चे के लिए आप ये बुक यूज़ कर सकते हैं। नंबर ट्रेसिंग भी आप दो से चार साल के बच्चे के लिए कर सकते हैं। और अपर केस लेवल सेकंड आप थ्री से फाइव ईयर के बच्चे के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। इन बुक्स के बारे में अब मैं आगे डिटेल में आपको बताती हूँ।
देखिए, इस बुक में सब कुछ डिटेल में बताया गया है कि किस एज में बच्चा किस तरह से पेंसिल को पकड़ता है। देखिए, शुरू में बच्चा टेन मंथ में इस तरीके से पकड़ता है, फिर जैसे जैसे बड़ा होता है तो बच्चा इस तरीके से पेंसिल को पकड़ने लगता है, फिर वो सही से लिखने लगता है, उसकी राइटिंग भी अच्छी हो जाती है। तो देखिए, इस तरह की बुक में शुरू में स्टैंडिंग लाइन को ट्रेस करने के लिए दिया गया है। बच्चे को एक स्टोरी के टाइप में आप बता सकते हो, जैसे केक के ऊपर क्या रखा है, कैंडल, तो कैंडल को हम जलाते हैं। अब ये देखिए, यहाँ पे भी स्टोरी के रूप में आप बच्चे को बता सकते हैं। देखिए, बच्चे बोरिंग फील करते हैं तो उनको कुछ स्टोरी के रूप में आप कुछ बताएंगे और कुछ कलरफुल बुक में इस तरीके से अगर आप बताएंगे तो बच्चा जल्दी सीखेगा और इंटरेस्ट लेगा और ट्रेसिंग करने लगेगा। शुरू में बच्चा ट्रेसिंग करने लगेगा तो फिर धीरे धीरे वो इंडिपेंडेंट होकर लिखने भी लगेगा, जैसे कि मेरी लड़की अभी लिखने लगी है। ये देखिए, यहाँ पे बच्चे की वोकेबलरी भी बढ़ेगी क्योंकि यहाँ पे सारी चीज़ों का नाम लिखा है कि किसको क्या बोलते हैं। अब ये देखिए, यहाँ पे स्लांटिंग लाइन आ गई है। इस तरीके से आप स्लांटिंग लाइन बच्चे को सिखा सकते हैं। और इसका जो कागज़ है बहुत ही मोटा है, आप कितनी भी बार इरेज करेंगे तो इसका कागज़ ख़राब नहीं होगा। मैं भी इसको बार-बार इरेज कर कर के मैं इसको करवाती थी। पेंसिल से लिखते हैं तो इजीली इरेज हो जाता है। ये देखिए, यहाँ पे आप गोल गोल सर्कल सर्कल पैटर्न बता सकते हैं बच्चे को, और जिससे बच्चे का अटेंशन फोकस भी बढ़ेगा। अगर आप इस तरीके से सर्कल के रूप में ट्रेसिंग करवाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है ये बच्चे के लिए। ये देखिए, आप स्टोरी के रूप में बता सकते हैं। नेक्स्ट, ये भी pre Writting book है जिससे आपके बच्चे की वोकेबलरी बढ़ेगी और उसको लेटर बनाने में उसको आसानी होगी। ये देखिए, इस बुक की सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि इसमें शुरू में इजी इजी लेटर लिखे गए हैं, डायरेक्ट ए बी सी डी से शुरू नहीं किया गया है। ये बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि बच्चा पहले easy easy pattern, easy easy letter बनाना सीखता है, उसके बाद बच्चा कठिन कठिन बनाता है। ये देखिए, यहाँ पर इसमें बुक की खास बात ये है कि इसमें नंबर्स दिए गए हैं, यानी कि पहले कहाँ मूव करना है, पहले वन से टू नंबर, फिर थ्री से फोर, इस तरीके के नंबर इसमें दिए गए हैं कि पहले पेंसिल को कहाँ रखना है और कहाँ मूव करना है। क्योंकि मेरी लड़की को ट्यूशन मैंने भेजा तो बहुत ज़्यादा उसे दिक्कत आ रही थी, उसको समझ नहीं आ रहा था कि पेंसिल कहाँ से शुरू करना है, कौन सा लेटर कहाँ से शुरू करना है। फिर इस तरीके से बच्चा पॉइंट के ज़रिए जल्दी सीख जाता है। साथ ही खास बात ये है कि इसमें साइड में काफ़ी सारी वोकेबलरी दी हुई है, जिससे बच्चा आपका बोलना भी सीखेगा, उसका लैंग्वेज का भी डेवलपमेंट होगा और आगे स्पेलिंग बनाने में भी बच्चे को काम आएगा।
और यहाँ पे बड़े अक्षरों में ये लेटर लिखे गए हैं। यहाँ पर बड़े अक्षरों में इसलिए लिखे गए हैं कि बच्चा बड़े अक्षर पे जल्दी से लिखने लगता है और छोटे अक्षर से आप लिखाएंगे तो बच्चा इतनी जल्दी नहीं लिखेगा। पूरा बच्चे को ध्यान में रखकर यहाँ पर ये ट्रेस करने के लिए यहाँ पर लेटर बनाए गए। अब देखिए, बच्चे को आपको नंबर लिखना सिखाना है तो इस बुक का यूज़ आप कर सकती हैं। इसमें बहुत ही आसान तरीके से बताया गया है कि सबसे पहले कहाँ रखना है डॉट को, पेंसिल को, फिर कहाँ से मूव करना है। ये देखिए, कुछ मेरी लड़की ने भी यहाँ पर किया हुआ है। तो टू नंबर कैसे बनाना है, कहाँ से स्टार्ट करना है, सारे नंबर्स इसमें दिए गए हैं। और साथ ही साथ ऊपर बच्चे की वोकेबलरी भी बढ़ रही है, काउंटिंग भी बच्चा सीखेगा। ऐसे फाइव नंबर लिखा है तो फाइव फिंगर है, फाइव चीज़ें वहाँ पे रखी हुई हैं। तो इससे बच्चा को पता भी चलेगा कि नंबर्स का क्या महत्व है। बच्चे को शेप सिखाने के लिए यहाँ पर ये चीज़ें बनाई गई हैं, तो जिससे बच्चा शेप भी सीखेगा, चीज़ों के नाम भी सीखेगा और कलरफुल चीज़ें देखकर बच्चे का इंटरेस्ट भी बढ़ेगा। बच्चा कलरफुल बुक देखेगा इस तरह से उसे मज़ा आएगा। इसमें कलर एक्टिविटी भी दी गई हैं, आप बच्चे को बोलो कि कलर करो। और यहाँ पर भी काउंट एंड मैच का भी कॉन्सेप्ट दिया गया है, तो काउंट करके आप मैच भी करवा सकते हो। और यहाँ पे काफ़ी सारी एक्टिविटी भी दी गई हैं और साथ ही साथ बच्चे को नंबर्स का भी ज्ञान होगा, बच्चे को शेप मैचिंग भी आ जाएगा। अगर आपका बच्चा तीन से पाँच साल का हो गया तो ये लेवल टू की बुक आपके बच्चे के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। ये देखिए, बच्चे को यहाँ पर पहले बच्चे को ट्रेस करके लेटर बनाना बताया गया है, बाद में इंडिपेंडेंट बच्चा कैसे लेटर बनाए वो बताया गया है। मेरी लड़की भी पहले लेटर लिख लेती थी पर इंडिपेंडेंट नहीं लिख पाती थी क्योंकि उसको समझ में नहीं आता था कि डॉट पहले कहाँ रखना है, मतलब पेंसिल की नोक पहले कहाँ रखना है। तो इसमें स्टेप बाय स्टेप सब नंबर दिए गए हैं कि पहले पेंसिल की नोक यहाँ रखना है, यहाँ से यहाँ मूव करना है, तो बच्चा इजीली पैटर्न बना सकता है, लेटर्स बना सकता है इजीली। और साथ ही साथ यहाँ पर साइड में काफ़ी सारी वोकेबलरी का बच्चे का विकास होगा। बहुत सारी चीज़ों के नाम यहाँ पर इंग्लिश में दिए गए हैं जो कि आप बच्चे को बता सकते हैं कि वी फोर क्या होता है, डब्ल्यू फोर क्या होता है। ये सारे बच्चे को चीज़ों का भी ज्ञान होगा जिससे आगे बच्चे को स्पेलिंग बनाने में भी आसानी होगी। ये देखिए, इस बुक से बच्चा इंडिपेंडेंट लिखना सीख जाएगा, उसे पता चल जाएगा कि पहले पेंसिल कहाँ रखना है, फिर कहाँ से कहाँ मूव करना है और किस तरीके से लेटर बनाना है, क्योंकि लिखने में बहुत ही ज़्यादा बच्चों को प्रॉब्लम आती है। इस तरीके से बच्चे आसानी से लिखना सीख जाते हैं। देखिए, बच्चे से आप डेली पेंसिल से लिखवा सकते हैं यहाँ पर, जिससे बच्चा लेटर बनाने लगेगा और बाद में आप इरेजर से इरेज भी कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। और इसका पेपर बहुत मोटा है, कितनी बार भी आप इरेज करेंगे तो भी इसकी क्वालिटी ख़राब नहीं होगी। इस तरीके से आप बच्चे को लेटर बनाना सिखा सकते हैं। तो आप भी अपने बच्चे के लिए वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं।
ऐसे लाइन करना मैं कर दूं।
कर दो। ये क्या है?
केक।
केक पे क्या लगाई है?
कैंडल।
कैंडल। हाँ, ये कौन सी लाइन है?
ट्रेस वाली। इसमें क्या करना है?
ये क्या है? सोफा। सोफा कहाँ रखते हैं? लिविंग रूम में।
इसके ऊपर ट्रेस करना है। इधर से मुफ्त, इधर से लेके जाना, फिर उसको, फिर इधर से ग्रास हॉप।
हम्म, करो ऐसे ट्रेस। ये देखो, ये क्या है?
रेनबो।
और रेनबो का निकलता है?
सनसेट।
सन से नहीं, स्काई में निकलता है। इस ऐसे ऐसे इसमें लाइन कर दो,
इसमें नहीं।
लाइन पे ही चलो, लाइन से बाहर नहीं जाना है, लाइन से चलो।
का
कैट खाना कैसे खाएगी? कैसे जाएगी खाना के पास? लाइन पे चलो, लाइन पे, धीरे धीरे लाइन पे,
नहीं आता मुझे करना।
लाइन पे चलो, बीच में लाइन पे, हाँ चलो,
इधर से।
लाइन पे चलना है।
इधर।
हम्म, तो कौन सा लेटर है ये?
एल।
यहाँ से ट्रेस करो। एल फोर क्या होता है?
लायन।
और ये क्या है?
फ्लावर।
कौन सा फ्लावर है? ये क्या है?
फ्लावर। पत्ती।
इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसको?
लीफ। मैं कौन सी बाला करूं?
चलो, ये कौन सा नंबर है?
एक वन वन।
तो यहाँ वन ट्रेस करके लिखो।
एक रेस्ट हो गया।
हम्म,
ये भी ये नहीं किया।
करो।
दो बाकी है।
ये कौन सा शेप है?
हील हील नहीं।
भील तो है, शेप कौन सा है?
भील हील भील।
सर्कल शेप है। अब ये कौन सा शेप है?
घड़ी।
ये कौन सा शेप है?
थासवे।
ये कौन सा शेप है?
Star. Star.
To to number छांट के उसमें कलर करो।
ए
और कहाँ है टू नंबर? आपको।
ए।
हाँ कलर करो।
इसमें इसमें कौन सा कलर है?
उसमें नहीं करना, सिर्फ टू टू में कलर करो। ढूंढो।
ए ए भी टू।
हाँ करो कलर।
Same same to.
शेप को मैच करो। हाँ अब नेक्स्ट।
सर्कल।
हम्म अब हाँ
अब ओवल शेप। ब्लैक
डॉट मिला के इधर यहाँ
डॉट। कौन ने बनाई है डॉट?
और बनाओ।
कौन ने बनाई?
अंकल ने से डॉट मिला के टी बनाओ।
ऐसा।
हाँ बनाओ
कौन ने बनाई है डॉट?
आपने। लो ये आई लेटर है, डॉट से डॉट मिला के आई बनाओ।
आई है, आई लेटर।
हाँ तो पेरेंट्स, आपके लिए अगर वीडियो यूज़फुल लगी हो तो लाइक और शेयर कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो कितनी हेल्पफुल रही है।